नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Nagpur दीक्षा भूमि पर श्रद्धालुओं को मिलेगा वैक्सीन का डोज। महानगर पालिका ने बनाए छह सेंटर। खाना नहीं खिलाने पर भोजनालय के मालिक पर किया जानलेवा हमला, दो आरोपी गिरफ्तार। गणेशपेठ थाने के अंतर्गत हुई घटना। और Nagpur में कर्मचारी ने फाइनेंस कंपनी को लगाया चूना, पुलिस ने दर्ज किया धोखाधड़ी और हेराफेरी का मामला।
और अब खबरें विस्तार से। धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस को लेकर दीक्षा भूमि पर विविध कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। गत वर्ष भले ही कोरोना के कारण श्रद्धा स्थान बंद रहे हो, लेकिन इस वर्ष श्रद्धालुओं के आने की संभावना को देखते हुए महानगर पालिका की ओर से तैयारियां पूरी की गई है। किसी भी तरह की परेशानी ना हो इसके लिए प्रशासन तैयार है, लेकिन कोरोना नियमों का उल्लंघन ना हो इसके लिए श्रद्धालुओं को विशेष ध्यान रखने तथा अन्य के स्वास्थ्य की चिंता करने की अपील महापौर दयाशंकर तिवारी ने की।
महापौर ने महानगर पालिका की ओर से दी जा रही सुविधाओं का जायजा लिया। महानगर पालिका की ओर से यहां नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया। साथ ही दीक्षा भूमि की ओर आ रहे मार्ग पर छह वैक्सीन सेंटर भी शुरू किए गए। महापौर ने कहा कि दीक्षा भूमि पर सेवा और सुविधाएं मुहैया कराने के लिए महानगर पालिका द्वारा 200 कर्मचारियों को तैनात किया गया है। इसके अलावा पुलिस प्रशासन भी दिन रात कार्यरत है। श्रद्धालुओं को असुविधा ना हो, परिसर में सफाई रहे, किसी तरह की मदद की आवश्यकता हो या स्वास्थ्य की दृष्टि से सेवाएं देने के लिए मनपा कर्मचारियों को तैयार रहने की अपील भी महापौर ने की। उन्होंने कहा कि शहर में आने वाले लोगों की सेवा करने का अवसर आशीर्वाद मानकर किया जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि महानगर पालिका ने छह वैक्सीन सेंटर शुरू किए गए हैं। जिन श्रद्धालुओं को दूसरे डोज की आवश्यकता होगी उन्हें कोरोना की एंटीजन टेस्ट करने के बाद निगेटिव आने पर उपलब्ध कराया जाएगा। निगेटिव आने के बाद ही उन्हें दीक्षा भूमि में प्रवेश दिया जाएगा। वैक्सीन सेंटर पर लोगों के स्वास्थ्य जांच की सुविधा भी रखी गई है। आवश्यकता अनुसार औषध उपचार भी किया जाएगा।
Nagpur महानगरपालिकेच्या माध्यमातून ह्या दीक्षाभूमी परिसरात संपूर्ण देशभरातना जे बौद्ध धर्मावलंबी इथे दर्शन घ्यायला येतात त्या सगळ्यांच्या सोयीच्या दृष्टीने महानगरपालिकेच्या माध्यमातून संपूर्ण सुविधा उपलब्ध करण्यात आलेली आहे. या परिसरात प्रसाधनगृहासाठी पाचशेच्या वर शौचालयाचे बांधकाम महानगरपालिकेच्या माध्यमातून करण्यात आलेलं आहे आणि पिण्याचे पाण्याची व्यवस्था सुदृढ झाली पाहिजे म्हणून शंभर ठिकाणी नळाचे पोस्ट सुद्धा उभारण्यात आलेले आहे. इथे येणारा जो भक्त आहे, आता करोनाची साथ असल्यामुळे हे रस्ते बंद झाल्यानंतर पोलिसांच्या माध्यमातून तिथे ज्यांना दोन वॅक्सिनेशन दिलेले आहे त्यांना डायरेक्ट एंट्री आहे, ज्यांचा एक डोस झालेला आहे त्याच्यासाठी महानगरपालिकेने चाचणीची व्यवस्था केलेली आहे आणि त्याची रिपोर्ट जर निगेटिव्ह आली तर त्याला सुद्धा दर्शन करण्याची अनुमती दिली जाणार आहे. पोलीस प्रशासन आणि महानगरपालिका याच्या संयुक्त प्रमाणे इथे संपूर्ण व्यवस्था हाताळण्याची आम्ही व्यवस्था केलेली आहे. आज आम्ही आमच्या कंट्रोल रूमच्या उद्घाटन केला. नागरिकांना कोणत्याही बाबतीची कोणतीही जर शिकायत असेल किंवा आवश्यक सहायता असेल तर तो उपलब्ध करून देण्यासाठी हा आमच्या कंट्रोल रूम आहे. या परिसरात येणारे जे नागरिक आहे, जे भाविक आहे, त्या सगळ्यांना वॅक्सिनेशनचा अवेअरनेस झाला पाहिजे म्हणून सहा ठिकाणी आम्ही वॅक्सिनेशनची सुद्धा व्यवस्था केलेली आहे आणि आमच्या हेल्थ पोस्टच्या माध्यमातून आम्ही औषधीची सुद्धा व्यवस्था केलेली आहे. इथे येणाऱ्या नाग भाविकांसाठी कोणताही प्रकारची असुविधा नाही झाली पाहिजे या दृष्टीने पूर्णपणे महानगरपालिका सजग आहे. महानगरपालिकाची आमची जी लक्ष्मीनगर झोनची टीम आहे ती टीम पूर्ण तत्परतेने सेवेशी आजपासून रुजू झालेली आहे आणि जोपर्यंत हा पूर्ण जत्रा संपणार नाही तोपर्यंत संपूर्ण टीम आणि यांना मदत करण्यासाठी अन्य विभागाचे लोक वारंवार शिफ्टमध्ये येऊन आपली सेवा देतील अशी प्रकारची व्यवस्था महानगरपालिकेने केलेली आहे.
गणेशपेठ एसटी बस स्टैंड के सामने स्थित एक भोजनालय में दो युवकों ने जमकर हंगामा किया। देर रात भोजनालय में बैठाकर खाना खिलाने को कहा। इनकार करने पर दोनों ने भोजनालय के मालिक पर चाकू से हमला कर जान से मारने का प्रयास किया। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए आरोपियों में महल निवासी ईश्वर उर्फ योगी दिलीपराव ढेंगरे और सागर लीलाधर धनजोड़े का समावेश है। जख्मी पार्वती नगर निवासी अनुज राम नरेश पांडे बताया गया। पुलिस ने अनुज के बड़े भाई दुर्गा प्रसाद पांडे की शिकायत पर मामला दर्ज किया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार दुर्गा प्रसाद और अनुज एसटी स्टैंड के सामने अंबिका भोजनालय चलाते हैं। मंगलवार की रात साढ़े ग्यारह बजे के दौरान दोनों आरोपी उनके भोजनालय पर आए और खाना खिलाने को कहा।
दुर्गा प्रसाद ने उन्हें बताया कि भोजनालय बंद हो गया है, उन्हें डाइनिंग की सुविधा नहीं मिल सकती, लेकिन पार्सल दिया जा सकता है। इसके बावजूद दोनों होटल में बैठकर भोजन करने के लिए अड़े रहे। इनकार करने पर गाली गलौज करने लगे। अनुज ने उन्हें गाली गलौज करने से मना किया। इसी दौरान दोनों आरोपियों ने अनुज पर धारदार हथियार से हमला कर दिया। कान और कलाई पर हथियार से वार कर बुरी तरह जख्मी कर दिया। दुर्ग प्रसाद ने बीच बचाव किया तो उनके साथ भी मारपीट की। घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। खबर मिलते ही गणेशपेठ पुलिस मौके पर पहुंची। अनुज को उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया। तुरंत पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।
Mahindra and Mahindra financial services में बतौर एग्जीक्यूटिव काम करने वाले कर्मचारी ने कंपनी को आठ लाख सत्तर हजार रुपए का चूना लगा दिया। पुलिस ने सहकार नगर निवासी मंगेश मधुकर राव देशमुख की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। आरोपी एनआईटी संकुल कमाल चौक निवासी मनिंदर सिंह सुखदेव सिंह मुल्तानी बताया गया।
पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार मंगेश एसटी स्टैंड के समीप पाटिल कॉम्प्लेक्स स्थित महिंद्रा फाइनेंस कंपनी कार्यालय में एरिया सेल्स मैनेजर है। इसी कार्यालय में मनिंदर एग्जीक्यूटिव पद पर कार्यरत था। वह ग्राहकों से कलेक्शन का भी काम करता था। 13 जून से 30 सितंबर के बीच मनिंदर ने कंपनी के ग्राहकों से कैश और गूगल पे के जरिए मोटी रकम हासिल की। इसके बदले अन्य ग्राहकों द्वारा जमा करवाए गए चेक की रिसिप्ट देता गया। ग्राहकों की जगह पर वह अपने रिश्तेदारों के बैंक खातों के चेक कंपनी के खाते में जमा करवाता था और चेक बाउंस हो जाते थे। कुल सैंतीस ग्राहकों से उसने इसी तरह बैंक की किस्तों का कलेक्शन किया। कंपनी को आठ लाख सत्तर हजार रुपए का चूना लगाकर मनिंदर फरार हो गया। कंपनी ने सभी खातों का ऑडिट किया तो धोखाधड़ी सामने आई। मामले की शिकायत गणेशपेठ पुलिस से की गई। पुलिस ने धोखाधड़ी और हेराफेरी का मामला दर्ज कर जांच आरंभ की है।
हुड़केश्वर और वाठोड़ा थाना क्षेत्र में चोरों ने दो घरों में सेंध लगाकर नकद और जेवरात पर हाथ साफ कर दिया। दोनों परिवार घर में ताला लगाकर कोराडी देवी मंदिर के दर्शन के लिए गए थे, लेकिन जब लौटे तो चोरी की घटना सामने आई।
चोरी की पहली घटना वाठोड़ा थाना अंतर्गत बहादुरा रोड के मिलन नगर इलाके में हुई। पुलिस ने भेदलाल शुंभलाल नागेश्वर की शिकायत पर मामला दर्ज किया। मंगलवार की रात नागेश्वर अपने घर में ताला लगाकर परिवार के साथ कोराडी देवी मंदिर में दर्शन के लिए गए थे। इसी बीच चोरों ने घर का ताला तोड़कर भीतर प्रवेश किया। घर की तिजोरी में रखे पचास हजार रुपए नकद और सोने चांदी के जेवरात सहित एक लाख बावन हजार रुपए के माल पर हाथ साफ कर दिया। रात दो बजे के दौरान नागेश्वर परिवार घर लौटा तो चोरी का पता चला। घटना की जानकारी पुलिस को दी। वाठोड़ा थाने के एपीआई मेटे अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे। प्राथमिक जांच के बाद अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। दूसरी घटना हुड़केश्वर थाना अंतर्गत मानेवाड़ा के श्रीनगर इलाके में हुई।
दिन दहाड़े चोरों ने यह घर में सेंध लगाई। पुलिस ने राजेंद्र अजाबराव आवारे की शिकायत पर मामला दर्ज किया। राजेंद्र मंगलवार की सुबह सवा ग्यारह बजे के दौरान अपने घर में ताला लगाकर परिवार के साथ कोराड़ी गए थे। इसी बीच चोरों ने दरवाजे की चिटकनी तोड़कर भीतर प्रवेश किया। लोहे की अलमारी का लॉक तोड़कर दस हजार रुपए नकद और सोने के जेवरात सहित एक लाख पैंतालीस हजार रुपए के माल पर हाथ साफ कर दिया। दोपहर तीन बजे के दौरान आवारे परिवार घर लौटा तो चोरी का पता चला और घटना की जानकारी पुलिस को दी। एपीआई गाड़गे अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंचे और अज्ञात आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया।
राज्य में बिजली संकट किसकी गलती से है, यह स्पष्ट करना मुश्किल है, लेकिन आंकड़ों को देखें तो पता चलता है कि महाजेनको को पिछले वर्ष की तुलना में काफी अधिक कोयला प्रदान किया गया है। बावजूद प्लांटों का बंद होने आश्चर्यजनक है। वर्ष 2020 के अप्रैल से अक्टूबर के बीच महाजेनको को वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड से प्रतिदिन उनसठ हजार टन कोयले की आपूर्ति की जा रही थी, जबकि वर्ष 2021 में अप्रैल से अक्टूबर के बीच रोजाना औसतन बहत्तर हजार टन कोयले की आपूर्ति की गई है, यानी प्रतिदिन महाजेनको को तेरह हजार टन कोयला अधिक मिला है।
सूत्रों के अनुसार महाजेनको को कोयला के लिए लगभग 2800 करोड़ रुपए का भुगतान करना है। पिछले काफी अरसे से महाजेनको वेकोली को भुगतान नहीं कर पाया है। भुगतान नहीं करने के बाद भी वेस्टर्न कोल फील्ड्स लिमिटेड कोयला की आपूर्ति करते आया है ताकि प्लांट पर कोई विपरीत असर न पड़े। 2800 करोड़ रुपए की वसूली के लिए कई बार पत्राचार किया गया, लेकिन हर बार यही जवाब मिला है कि भुगतान कर दिया जाएगा। इसके बाद भी वेकोली ने कोयला देने से कभी मना नहीं किया। इसका एक मुख्य कारण यह भी है कि महाजेनको ही वेकोली का सबसे बड़ा ग्राहक है और वेकोली की प्राथमिकता रहती है कि वह महाजेनको को कोयला देता रहे। महाजेनको के अलावा एमपी बिजली उत्पादक कंपनी पर भी लगभग 400 से 450 करोड़ रुपए का बकाया है। वेकोली इसे भी वापस लेने के लिए काफी कोशिश कर रही है, लेकिन भुगतान समय पर नहीं मिल पा रहा है। इसके बावजूद एमपी को भी सुचारू रूप से कोयले की आपूर्ति की जा रही है। एमपी को भी पिछले दिनों कोयले की आपूर्ति बढ़ाई गई है। 26 अप्रैल 2021 में कोयला सचिव आलोक कुमार ने राज्य के मुख्य सचिव को पत्र लिखकर आगाह किया था कि आने वाले चार से पाँच माह काफी अहम है, क्योंकि बिजली की खपत तेजी से बढ़ रही है, इसीलिए स्टॉक बढ़ाया जाए। 5 फरवरी 2020 को केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने राज्य के मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर बताया था कि राज्य की कंपनी के पास पर्याप्त कोयला है, लेकिन कंपनियों को निर्देश दिया जाए कि आगे भी कोयले का स्टॉक सुनिश्चित करने के लिए पर्याप्त कोयला ले ताकि परेशानियों से बचा जा सके। 28 सितंबर 2021 को पुनः केंद्रीय मंत्री ने नितिन राउत को पत्र लिखकर वास्तविकता की जानकारी दी और कोयले के कम उठाव के प्रति आगाह किया।
जल्द से जल्द ज्यादा कोयला उठाने को भी कहा। इसके बाद भी राज्य में तेरह यूनिटों का बंद होना आश्चर्यजनक है।
वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। कोविड की दूसरी लहर पर नियंत्रण और युद्ध स्तर पर जारी वैक्सीनेशन का असर त्योहारी सीजन में एक बार फिर ट्रेनों में यात्रियों की संख्या से समझा जा सकता है। एक दिन बाद मनाए जाने वाले दशहरा के चलते अचानक यात्रियों की आवाजाही तेज हो गई। Nagpur आने वाली या यहां से गुजरने वाली कई ट्रेनों में 200 से अधिक की वेटिंग लिस्ट जा चुकी है, तो कुछ ट्रेनों में निर्धारित रूट पर रिग्रेट करना शुरू हो गया है। कोरोना संक्रमण के कारण हुए नुकसान को झेलने के बाद ये आंकड़े रेलवे के लिए सुखद है। हालांकि यात्रियों को एक बार फिर वेटिंग लिस्ट की परेशानी सहनी पड़ रही है। ऐसे में अवैध टिकट एजेंट भी मौके का लाभ उठाने लगे हैं।
यूं तो Nagpur स्टेशन देश के प्रमुख जंक्शनों में शामिल है। यहाँ से चलने और गुजरने वाली करीब 90% यात्री ट्रेनों का परिचालन दोबारा शुरू हो चुका है। हालांकि Nagpur का अधिकांश रेल यातायात मुंबई, पुणे और हावड़ा रूट पर है। Nagpur से इन शहरों के बीच अधिकांश स्टूडेंट्स, नौकरी पेशा और व्यापारी लोग सफर करते हैं। इस रूट पर पैसेंजर ट्रेनें छोड़कर बाकी सभी एक्सप्रेस और प्रीमियम ट्रेनें शुरू हो चुकी है। बावजूद इसके फिलहाल किसी भी ट्रेन में कंफर्म टिकट नहीं मिल रही है। दशहरा के एक दिन पहले यानी गुरुवार को पुणे से Nagpur के लिए चार ट्रेनें हैं। इनमें 200 से अधिक या इसके करीब वेटिंग लिस्ट पहुंच चुकी है। इसी प्रकार मुंबई से Nagpur के लिए जनरल वेटिंग 200 से पार हो चुकी है। वहीं कई ट्रेनों में पूल्ड कोटा 100 के पार हो चुका है, जिसमें कंफर्म टिकट मिलना असंभव होता है।
ये आंकड़े स्लीपर क्लास के हैं। हालांकि थर्ड एसी और सेकंड एसी के आंकड़ों में बहुत अंतर नहीं है, क्योंकि किसी भी ट्रेन में कंफर्म टिकट या ऐसी कोई संभावना वाली स्थिति नहीं है। Nagpur में त्योहार मनाने के लिए मुंबई व पुणे से आने वाले यात्रियों के लिए वापसी भी कठिन ही होने वाली है। इसका कारण शुक्रवार को दशहरा और अगले दो दिन वीकेंड है। शनिवार 16 अक्टूबर को Nagpur से मुंबई और पुणे के लिए भी स्थिति और भी कठिन है। इस दिन के लिए स्लीपर क्लास में महाराष्ट्र एक्सप्रेस में वेटिंग लिस्ट 324 के पार हो चुकी है।
पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की महत्वाकांक्षी परियोजना जलयुक्त शिवार योजना में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया था। इन कार्यों की जांच का जिम्मा सीएजी को सौंपा गया था। सीएजी द्वारा योजना पर काम की आलोचना के बाद महाविकास अघाड़ी सरकार ने राज्य में 900 कार्यों की जांच के आदेश दिए हैं। अब एंटी करप्शन ब्यूरो ने मामले की जांच शुरू कर दी है। एसीबी ने Nagpur जिले के नरखेड़ और उमरेड तहसीलों में कार्यों की जांच के लिए जिला परिषद को एक पत्र भेजा है। पत्र से विभाग में हड़कंप मच गया है।
जलयुक्त शिवार योजना के माध्यम से पूरे जिले में तालाब को गहरा करने, सिंचाई के बांधों और सीपेज तालाबों का कार्य किया गया। ज्ञात हुआ है कि नरखेड़ तहसील अंतर्गत तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के गांव में झील का काम भी शामिल है। साथ ही उमरेड तहसील के नक्शी गांव में कार्यों की जांच की जाएगी। एसीबी ने जिला कृषि अधीक्षक कार्यालय से इस कार्य के संबंध में पूछताछ की। उस पत्र के आधार पर जिला परिषद के जल संरक्षण विभाग से जानकारी मांगी गई है। फडणवीस के कार्यकाल के दौरान Nagpur जिले की तेरह तहसीलों में करोड़ों रुपए के पानी के काम किए गए हैं। कुछ जिलों को गहरा किया गया है, रिचार्ज किया गया, लेकिन नरखेड़ उमरेड तहसीलों में काम के बारे में शिकायतें मिली। इन दो तहसीलों में कार्यों पर महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट में भी आपत्तियां दर्ज की गई है। अब फिर से जांच करनी होगी और विस्तृत रिपोर्ट जिला परिषद व जिला कृषि अधीक्षक कार्यालय को देनी होगी। इस योजना के कार्य में कई त्रुटियां थी। तीसरे पक्ष के खिलाफ मूल्यांकन न करने, सिंचाई की आवश्यक राशि के हिस्से के रूप में गांवों को लाभ नहीं देने और लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी भूजल स्तर नहीं बढ़ने का आरोप लगाया गया है। प्रदेश भर में अब तक इस योजना के तहत करीब हजार कार्यों की जांच की जा चुकी है। कुछ काम की जांच चल रहे हैं। शीतकालीन सत्र से पहले Nagpur जिले में हुए कार्यों की जांच कर रिपोर्ट सरकार को सौंपी जाएगी। दोषी पाए गए अधिकारियों पर कार्रवाई की संभावना जताई जा रही है।
महानगर पालिका में पाँच वर्ष के कार्यकाल में भले ही पार्षदों की ओर से विकास कार्यों को लेकर गंभीरता नहीं दिखाई हो, लेकिन अब आम चुनाव होने से हर पार्षद विकास निधि पाने के लिए जुटा हुआ है। विशेष रूप से सड़कों के निर्माण, डामरीकरण के लिए पार्षदों की ओर से उठी मांग के बाद प्रशासन को प्रस्ताव भी प्रेषित किए गए, किंतु बजट में इतने कार्यों के लिए निधि नहीं होने से अब प्रशासन ने अन्य विकास कार्यों पर कैंची लगाकर प्रस्तावित कार्यों के लिए निधि उपलब्ध कराने का प्रस्ताव तैयार किया, जिसे बुधवार को हुई मनपा की विशेष सभा में मंजूरी प्रदान की गई।
उल्लेखनीय है कि स्थायी समिति की ओर से कुल 41 करोड़ 50 लाख के प्रस्ताव को मंजूरी देने की मांग प्रशासन से की थी, जिसमें से प्रशासन द्वारा 36 करोड़ 50 लाख रुपए उपलब्ध कराने की तैयारी दिखाई है। बताया जाता है कि 36 करोड़ 50 हजार में से 10 करोड़ रुपए घन कचरा व्यवस्थापन के लिए उपलब्ध कराए गए, जबकि 26 करोड़ 50 लाख रुपए सड़कों के निर्माण के लिए उपलब्ध कराए गए हैं। प्रशासन की ओर से पुनर्विनियोजन का प्रस्ताव रखते हुए फिर एक बार मनपा की आर्थिक बदहाली का चित्र स्पष्ट किया। मुख्य वित्त व लेखा अधिकारी कोल्हे ने कहा कि अब तक 1655 करोड़ रुपए मनपा की आय होनी चाहिए थी, किंतु वास्तविक रूप में केवल 1255 करोड़ की ही आय हुई है। अनुमानित आय की तुलना में यह आय 23 प्रतिशत कम हुई है, जिससे महानगर पालिका पर लगातार वित्तीय बोझ बढ़ता जा रहा है। इसके विपरीत गत वर्ष की तुलना में इस वित्तीय वर्ष में अब तक सड़कों के कामों में 120 प्रतिशत मंजूरी प्रदान की गई है। इसके बावजूद प्रस्तावों को देखते हुए महानगर पालिका आयुक्त की ओर से पुनर्विनियोजन का निर्णय लिया गया है।
कोरोना के प्रकोप की वजह से राज्य भर में पिछले 18 महीनों से कॉलेज बंद है, इसीलिए ऑनलाइन क्लासेस सहित परीक्षा भी ऑनलाइन ही ली जा रही है। अब जब कोरोना का प्रकोप कम हुआ है तो सरकार ने 20 अक्टूबर से कॉलेज खोलने का निर्णय लिया है। इस फैसले से छात्रों में खुशी की लहर है। अब परीक्षा भी ऑफलाइन हो सकेगी।
पिछले मार्च महीने से राज्य भर में कॉलेज बंद है। शुरुआत में कुछ महीनों तक ऑनलाइन क्लासेस चली, लेकिन बाद में धीरे धीरे बंद होने लगी। फिलहाल इंजीनियरिंग को छोड़कर अन्य सकायों की क्लासेस बंद चालू जैसी अवस्था में है। सबसे अधिक दिक्कतें साइंस फैकल्टी के छात्रों को हुई। अठारह महीनों तक प्रयोगशाला में जाने नहीं मिला। इस वजह से छात्र प्रैक्टिकल नॉलेज हासिल नहीं कर सके। कोरोना की वजह से छात्रों का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। पिछले वर्ष अंतिम वर्ष के छात्रों की ऑनलाइन परीक्षा ली गई। इसमें अधिकांश छात्र मेरिट में आए, लेकिन जॉब के मामले में हाथ खाली रह गए। डिग्री हासिल करने के बाद भी छात्रों को नौकरी के लिए कोरोना की वजह से कई दिनों तक उद्योग बंद रहे। वर्क फ्रॉम होम होने से केवल सॉफ्टवेयर और IT क्षेत्र से जुड़े डिग्रीधारी छात्रों के लिए ही जॉब की संभावना बनी रही। सरकार ने स्कूलों को खोलने की मंजूरी दे दी, लेकिन कॉलेज बंद होने से सरकार के फैसले पर सवाल उठाए जा रहे थे। छात्रों सहित पालकों द्वारा कॉलेज खोलने की मांग की जा रही थी। अब कॉलेज खोले जाने से एक बार फिर रौनक लौट आएगी। वहीं प्राध्यापकों को भी समय पर सिलेबस पूरा करने के लिए अतिरिक्त क्लासेस लेनी पड़ सकती है। अब विश्वविद्यालय प्रशासन को भी ऑफलाइन परीक्षा की तैयारी करना होगा। अगले महीने से शीत सत्र परीक्षाओं का दौर शुरू हो जाएगा। वहीं मार्च से ग्रीष्म सत्र परीक्षाएं ली जाएंगी।
नियम कानून को ताक पर रखकर कई शराब विक्रेता अपनी दुकानों को चमकाने में लगे हैं। उत्पाद शुल्क विभाग के अधीक्षक ने दो दो बार आदेश जारी किया और निरीक्षकों को आदेश दिया कि सर्वे कर बोर्ड को ताबड़तोड़ हटाया जाए, लेकिन निरीक्षकों ने अधीक्षक के आदेश को कूड़ेदान में डाल दिया है। महीना बीतने के बाद एक भी बोर्ड को हटाया नहीं जा सका है। इससे यह स्पष्ट होता है कि निरीक्षक शराब कंपनियों के हित में ही कार्य कर रहे हैं और अपने अधिकारियों के आदेश की अवहेलना कर रहे हैं।
उत्पाद शुल्क अधीक्षक के पास कई शिकायतें मिली थी। इसके बाद प्रमोद सोनोने ने लिखित आदेश जारी किया था। पहले आदेश पर कोई अमल न होते देख दोबारा आदेश जारी करने की नौबत आ गई। लगभग एक माह बीतने के बाद भी जोन के एक भी निरीक्षक ने आदेश के पालन करने की जरूरत नहीं समझी। राज्य सरकार के नियमानुसार कोई भी दुकानदार फ्लैक्स, बोर्ड, पोस्टर या डिस्प्ले नहीं लगा सकता है। इसके साइज का भी पैमाना तय है और इसमें किसी भी शराब कंपनी का नाम भी नहीं होना है। शहर के अधिकांश हिस्सों में शराब दुकानों के सामने बड़े-बड़े आकार के बोर्ड लगा दिए गए हैं। कंपनियों के बीच बोर्ड स्पॉन्सर करने की होड़ सी लग गई है। कई कंपनियों के बोर्ड दूर से ही दिखाई दे जाते हैं, लेकिन विभागीय निरीक्षकों को यह नजर नहीं आ रहे हैं। सूत्रों ने बताया कि विभाग में निरीक्षक पद पर कार्यरत कई अधिकारियों के पार्टनरशिप में ढाबा चल रहा है। ये बिना लाइसेंस के ही माल बेच रहे हैं, लेकिन ऐसे लोगों पर कोई कार्रवाई नहीं होती क्योंकि इन्हें निरीक्षक का नाम बता दिया जाता है। खासकर बेसा, बेलतरोड़ी, हुड़केश्वर क्षेत्र, वर्धा रोड से आने वाले आउटर रिंग रोड में यह कार्य काफी तेजी से हो रहे हैं। बड़वाइक शिंदे का क्षेत्र है, लेकिन ये लोग कभी इन क्षेत्रों में नजर नहीं आते हैं। कार्य प्रणाली को देखकर यही लगता है कि अब जिला अधिकारी को ही ऐसे मुद्दों पर भी हस्तक्षेप करना होगा, क्योंकि विभाग की मुखिया वही है।
तो VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।